नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप evs pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। evs pedagogy सीरीज की ये प्रमुख सोलहवीं वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर ईवीएस का उद्देश्य निम्न में से कौन सा होना चाहिए? ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि वातावरण संबंधी प्रमुख मुद्दों को पहचानना और प्रत्याहन करना। प्रत्याहन को हम लोग अंग्रेजी में रिकॉल कहते हैं। रिकॉल यानी एक ही चीज़ को बार बार रिपीट करने की बात की जा रही है। तो आज हम लोग ज्ञान के निर्माणकर्ता की बात करते हैं, ना कि एक ही चीज़ को मशीन की तरह रिकॉल करना, रिपीट करना। तो रिपीट करना, रिकॉल करना ये निगेटिव माना जाता है, कभी भी हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस सीखने में वर्णन के महत्व पर जोर देना। वर्णन अपने आप में निगेटिव है। वर्णन यानी एक तरीके से लेक्चर देने की बात की जा रही है। जिस प्रकार से आप हायर क्लासेस में देखते होंगे बीए बीएससी में जो लेक्चरर होते हैं वो आते हैं कक्षा में लेक्चर देकर के चले जाते हैं। लेकिन बच्चे प्राइमरी स्तर के हैं, बच्चे जब तक खेल के माध्यम से, सक्रिय भागीदारी के माध्यम से खुद सक्रिय होकर के नहीं सीखेंगे तब तक वो इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। इसलिए अगर आप प्राइमरी में आकर के बच्चों को केवल लेक्चर देकर के चले जाएंगे तो बच्चे की सहभागिता नहीं हुई और बच्चा सक्रिय नहीं है, इस वजह से वो सीख नहीं पाएगा। इसलिए वर्णन या लेक्चर यहाँ पर निगेटिव हो जाएगा। दूसरा देखिए, बच्चों की, बच्चे की कंठस्थ करने की क्षमता का विकास करना। रटना, याद करना, कंठस्थ करना हमेशा निगेटिव होता है, कभी भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, लिंग संबंधी विषयों की तथा या हाशियाकरण के मुद्दों पर समालोचना करना। अब लिंग संबंधी जिस प्रकार से हमारे समाज में जेंडर रूढ़िवादिता फैली हुई है, तो जेंडर रूढ़िवादिता पर समालोचनात्मक विचार करना, मुद्दों पर बातचीत करना, यानी उस पर क्रिटिकल थिंकिंग बच्चों को करने के लिए सक्रिय करना, यानी कि कहीं ना कहीं बच्चे इसमें सहभागिता ले रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए हाशियाकरण के मुद्दों पर, यानी कि जो ऐसे बच्चे हैं जो कि समाज से पिछड़ गए हैं या फिर मुख्य धारा में नहीं है, उनके मुद्दों पर समालोचना करना, चिंतन करना, बातचीत करना, विचार विमर्श करना, ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही हमारा बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की एकीकृत प्रवृत्ति की निम्न में से कौन अनुमोदित करता है? ध्यान से समझिएगा, एकीकृत प्रवृत्ति क्या होती है? तो कई सब्जेक्ट्स को, जैसे कि विज्ञान हो गया, सामाजिक विज्ञान हो गया और ईवीएस हो गया, ये एक ही फॉर्म में, मतलब एक ही विषय के माध्यम से बच्चे को पढ़ाया जाता है, यानी ये तीनों विषय एकीकृत किए गए हैं, ये इसका मतलब होता है। ठीक है, और ये कक्षा तीन चार पाँच की बात होगी, और कक्षा एक और दो में बच्चे के लिए अलग से ईवीएस का कोई बुक ही नहीं होता है, उनको भाषा और गणित के माध्यम से एकीकृत करके ईवीएस पढ़ाया जाता है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया है विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणा और मुद्दों का एकीकरण, तो ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, बच्चा अपने पर्यावरण को एक संपूर्ण रूप में देखता है, बिल्कुल सही बात है। जैसे कि बच्चा अपने परिवेश को, पर्यावरण क्या है, उसका परिवेश यानी आसपास के जो लोग हैं, जिस प्रकार से वह अपने आसपास के लोगों को देखता है कि सुबह उठ करके वो लोग शौच जाते हैं, फिर आकर के हाथ धोते हैं, रोज नहाते हैं, अपने शरीर को साफ रखते हैं ताकि बीमारियां ना हो जाए। ठीक है, तो ये जो है पर्यावरण जो है वो अपनी बीमारियों से अपने शरीर को साफ रख करके बचाना, ये क्या है, ये विज्ञान का पार्ट था। और लोग, बच्चे वो लगातार अपने परिवेश में देख रहे हैं कि उनके माता-पिता या फिर जो दूसरे लोग हैं वो समाज में एक दूसरे का सहयोग करके रहते हुए रह रहे हैं। तो एक दूसरे का सहयोग करते हुए, अनुकूलन करते हुए रहना, ये क्या है? ये समाज का एक तरीके से प्रॉपर्टी है, सामाजिक विषय का प्रॉपर्टी है। और इसी प्रकार से आप ईवीएस के बारे में देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो हमारे समाज में जीव हैं उसका किस प्रकार से हम लोग उनके ऊपर निर्भरता है या फिर प्रकृति पर हमारी निर्भरता है। तो ये क्या है? ये ईवीएस का पार्ट है, यानी कि ये सभी चीज़ें हमारे समाज में, हमारे पर्यावरण में व्याप्त हैं और इनको एक रूप में देखा जाता है, ना कि अलग-अलग सब्जेक्ट के रूप में। यही कहा जा रहा है कि बच्चा अपने पर्यावरण को संपूर्ण रूप में देखता है, अलग-अलग सब्जेक्ट के रूप में नहीं देखता है। ठीक है, तो ये भी विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव हो गया। तीसरा देखिए, यह थीम पर आधारित है, बिल्कुल सही बात है। ईवीएस में कुल छह थीम बताए गए हैं और उसमें जो पहला थीम है परिवार और मित्र, उसके चार उप थीम बताए गए हैं। तो ये ईवीएस का जो सब्जेक्ट है वो थीम पर आधारित है, तो ये भी बिल्कुल सही हो गया। चौथा देखिए, इनमें विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के विषय और उपविषय शामिल है, तो ये विकल्प निगेटिव है, इसमें शामिल नहीं है बल्कि एकीकृत किया गया है। ठीक है, इसको एकीकृत किया गया है विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के सब्जेक्ट को। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर गलत बोला जाएगा। ठीक है, तो हमारा उत्तर क्या बन जाएगा? ए, बी और सी। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है ए, बी, सी, इसका बिल्कुल करेक्ट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से ईवीएस की शिक्षा के संबंध में कौन सा सही है? पहला दिया गया अनुभव द्वारा सीखना, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि ईवीएस जो है वो एनसीएफ 2005 इसको कहता है कि बच्चे अपने परिवेश से सीखते हैं। परिवेश में जो कुछ भी बच्चा देख रहा है वो उसका अनुभव हो गया, पूर्व ज्ञान हो गया और उसी को आधार बना करके बच्चे को ईवीएस सिखाया जाता है। तो ये अनुभव द्वारा सीखना ये बिल्कुल पॉजिटिव है। दूसरा देखिए, मूर्त से अमूर्त की ओर शिक्षा, ये भी बात बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। जो कुछ भी बच्चा अपने परिवेश में देख रहा है वो मूर्त अवस्था में देख रहा है। अब उस मूर्त कॉन्सेप्ट को आधार बनाते हुए बच्चे को अमूर्त चीजों के बारे में बताया जाता है। जैसे कि बच्चे ने अपने परिवेश में बिल्ली देखा, बिल्ली यहां पर मूर्त है, अब इस बिल्ली से जोड़ते हुए उसको सी अल्फाबेट पढ़ाया जाता है, सी फॉर कैट, और कैट का यहां पर इमेज बना होगा, बिल्ली का इमेज बना होगा। यानी कि बच्चे को सी अल्फाबेट जो कि उसके लिए अमूर्त अमूर्त चीज था उसको कोरिलेट किया गया बच्चों के परिवेश में पाए जाने वाले मूर्त बिल्ली से। तो यही बोला जा रहा है मूर्त से अमूर्त की ओर शिक्षा, तो ये भी बात बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर होगा। तीसरा देखिए, ज्ञात से अज्ञात की ओर बोला जा रहा है, तो यहां पर देखिए ये भी यही चीज बोला जा रहा है कि बिल्ली जो था वो ज्ञात था और सी जो अल्फाबेट है वो बच्चे के लिए अज्ञात था, तो ज्ञात से अज्ञात की ओर चलने की बात की जा रही है, ये भी बात बिल्कुल सही है। चौथा देखिए, ईवीएस का प्रासंगिक स्वरूप, ये भी बात बिल्कुल सही है, यानी कि ईवीएस जो है वो कॉन्टेक्स्ट में बच्चे सीखते हैं, अपने परिवेश में देख करके सीख रहे हैं। परिवेश क्या है? बच्चे का संदर्भ है। संदर्भ क्या होता है? जो कुछ भी बच्चा अपने परिवेश में देख रहा है उसका वो कॉन्टेक्स्ट बोला जाएगा, उसका वो संदर्भ बोला जाएगा। तो ये भी बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर होगा, यानी इसके चारों विकल्प सही है। ऑप्शन नंबर एक में देखिए ए बी सी डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से ईवीएस के पाठ्यक्रम का थीम कौन सा है? ध्यान से समझिएगा, ईवीएस का जो पूरा पाठ्यक्रम है वो थीम आधारित है, यानी कि छह थीम पर पूरा सिलेबस ही बेस्ड बनाया गया है। ठीक है, ये छह थीम कौन कौन से हैं? ये इस पर आधारित है, हर एक वर्ष एक प्रश्न जरूर कंफर्म पूछा ही जाता है। तो एक बार मैं आपको कंफर्म कराने की कोशिश करता हूं, देखिएगा आपको कुछ भी रटने की या फिर याद करने की आवश्यकता नहीं है। जो कुछ भी आप दिनचर्या में रोजमर्रा में कर रहे हैं वही चीज़ आपका थीम है। जैसे कि सुबह उठ करके आप सुबह उठते हैं तो सबसे पहले किसके संपर्क में आते हैं? आप कहेंगे कि अपने परिवार के संपर्क में आते हैं। किसके संपर्क में आते हैं? परिवार के संपर्क में। तो परिवार एवं मित्र, ये आपका पहला थीम हो गया। उसके बाद से जब परिवार में उठ गए तो उसके बाद से परिवार के संपर्क में आए और आप कहाँ पर हैं अभी इस समय? आप अपने घर पर होते हैं, यानी कि आवास हो गया। क्या हो गया? आवास हो गया, ये दूसरा थीम हो गया, ठीक है। और उस समय आप शौच से होने के बाद से फिर क्या करते हैं? भोजन करते हैं। भोजन आपका तीसरा थीम हो गया। भोजन करने के बाद से आप क्या पानी पीते हैं, तो पानी या फिर जल, ये आपका चौथा थीम हो गया। उसके बाद से देखिए हमें हमें आजीविका जुटाने के लिए कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ पैसे कमाने पड़ेंगे अपने जीवन को चलाने के लिए। तो हमें या तो ऑफिस जाना पड़ेगा या फिर कारखाना जाकर के कुछ बनाना पड़ेगा, लेकिन वहां जाने से पहले हमें कुछ ट्रैवल करना पड़ेगा, यानी कि यात्रा। ये हमारा पांचवा थीम हो गया, यात्रा। और इस पर आधारित अंतिम जो थीम होता है वो होता है चीज़ें जो हम बनाते हैं, एक मिनट, चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं। तो ये टोटल छह थीम हो गया। देखिए कुछ भी रटना नहीं है। सबसे पहले आप उठते हैं सुबह में, तो उठते हुए आप परिवार और मित्र के संपर्क में आते हैं। उसके बाद आप कहाँ पर हैं इस समय? अपने घर पर हैं। और उसके बाद से भोजन करेंगे, पानी पिएंगे और उसके बाद से ऑफिस जाने के लिए यात्रा करेंगे, ट्रेवल करेंगे और उसके बाद से ऑफिस जा करके कुछ बनाएंगे कारखाने में, या तो चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं, या तो सर्विस देंगे तो उसे करना बोला जाएगा। यानी कि टोटल छः थीम यही है और इसी पर आधारित आपके बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। और जो पहला थीम है इसके चार उप थीम बताए गए हैं, जिसमें पहला होता है आपका संबंध, जानवर, पौधे, कार्य एवं खेल, ठीक है। तो हमसे प्रश्न में क्या पूछा गया है कि इसमें से कौन सा थीम है, तो देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है चीजें जो हम बनाते हैं और करते हैं, यही हमारा थीम है, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था एनसीईआरटी की ईवीएस पुस्तक का अंतरिक्ष में सुनीता आधारित है। तो अंतरिक्ष में सुनीता जो है वो एक वास्तविक घटना पर, जो अंतरिक्ष में घटना हुई थी सुनीता विलियम्स के साथ, उनकी रियल कहानी दी गई है, ठीक है। तो यहां पर देखिए ये किसके, किस पर आधारित है, तो वास्तविक लोग और उनके अनुभव। ऑप्शन नंबर तीन वास्तविक लोग और उनके अनुभव पर आधारित है। विकल्प नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था खाद्य पदार्थों के खराब होने तथा अपव्यय को संबोधित करने के लिए निम्न में से कौन सा संसाधन का सुझाव उपयुक्त है। चौथा विकल्प दिया गया है सोच, स्याही, जोड़ा और साझा। तो यहां पर मैं बता दूं कि बच्चे प्राइमरी स्तर के हैं, यहां पर बच्चे एक तरीके से बिना चीज को मूर्त अवस्था में देखे नहीं सोच पाएंगे, तो ये निगेटिव हो गया क्योंकि ये अमूर्त चिंतन की बात करता है और प्राइमरी स्तर के बच्चे अभी इतना सक्षम नहीं होते हैं कि अमूर्त चीजों के बारे में सोच पाए, इसलिए निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा विकल्प देखिए व्याख्या और विचार विमर्श। तो व्याख्या अपने आप में हमेशा निगेटिव होता है। इसको एक तरीके से आप देख सकते हैं कि कक्षा में अगर टीचर आकर के लेक्चर देकर के चले जाएंगे तो बच्चा उसको समझ नहीं पाएगा। क्यों नहीं समझ पाएगा? क्योंकि बच्चे की सहभागिता नहीं है, बच्चा बिल्कुल निष्क्रिय बैठा हुआ है। प्राइमरी स्तर के बच्चे या तो खेल के माध्यम से सीखेंगे या तो गतिविधि के माध्यम से सीखेंगे, तो व्याख्या प्राइमरी में हमेशा निगेटिव माना जाएगा, ठीक है।
दूसरा देखिए, इस विषय पर श्रव्य दृश्य, यानी कि कुछ वीडियो क्लिप्स दिखाने की बात की जा रही है जिसमें ऑडियो भी होगा और दृश्य भी, यानी कि विजुअल क्लिप्स भी होंगे। तो बच्चा इसको भी देख करके नहीं समझ पाएगा। क्यों नहीं समझेगा? क्योंकि बच्चा यहाँ पर निष्क्रिय होता है उस दौरान। बच्चा जब तक उस गतिविधि में शामिल नहीं होगा, उस चीज़ों को खुद करके, खुद अन्वेषण करके नहीं चेक करेगा, तब तक उसके बारे में उसकी रुचि नहीं होती है। तो यह भी विकल्प निगेटिव हो गया। एक ही विकल्प बचा, परिवार के अनुभवों और पारस्परिक क्रियाओं का खाद्य परीक्षण से संबंधित व्यक्ति से साझा करना। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर परिवार के जो अनुभव हैं, यानी अपने परिवार के जो भी सदस्य होंगे उनके, उनसे जब वो बातचीत करेगा तो इसमें बच्चा खुद अन्वेषण कर रहा है। देखिए, अन्वेषण यानी खोज करने का मतलब ये नहीं कि आप लेबोरेटरी में जाकर के चीज़ों को बना करके खोज कर रहे हैं, केमिस्ट्री लैब में जिस प्रकार से आप कर रहे होते हैं। यहाँ पर खोज करने का, अन्वेषण करने का मतलब यह है कि बच्चा प्रश्न पूछकर भी अपने जिज्ञासा को शांत कर सकता है, यानी उस टॉपिक को अन्वेषण कर रहा है, खोज कर रहा है। चाहे आप अपने परिवार के सदस्यों से कुछ प्रश्न कर, पूछ करके उनसे जानकारी निकाल रहे हैं, तो ये जानकारी का अन्वेषण करना कहलाएगा, जानी, जानकारी का खोजना कहलाएगा, निर्माण करना कहलाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, ईवीएस में एक शिक्षक निम्न में से किसके अंतर्गत स्वच्छता अभियान चला सकता है? तो एक शिक्षक निम्न में से किसके अंतर्गत स्वच्छता अभियान चला सकता है? तो देखिए, क्षेत्र भ्रमण तो होगा नहीं, क्योंकि पर्टिकुलर किसी शैक्षणिक क्षेत्र से जुड़े हुए चीज़ों का भ्रमण करा करके उसका अध्ययन कराया जाता है। तो यहाँ पर स्वच्छता अभियान आएगा नहीं, प्रयोगात्मक कार्य भी नहीं होगा, केमिस्ट्री लैब में आप स्वच्छता चीज़ों को बना करके सीखेंगे नहीं, प्रदत्त कार्य भी नहीं होगा, यानी होमवर्क दे के दे देंगे आप उसको तो बच्चा थोड़ी करेगा जा करके घर पर सफाई, तो ये भी नहीं होगा। प्रोजेक्ट वर्क की तरफ के तहत इसको दिया जा सकता है। प्रोजेक्ट वर्क में क्या होता है कि बच्चे पर्टिकुलर किसी चीज़ को का इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए किसी से प्रश्न पूछ रहे होते हैं और उसके आधार पर जो आंकड़े मिलते हैं उसके आधार पर विश्लेषण करके आंकड़ों तक पहुंचते हैं और उसके आधार पर फिर वो एक्शन लेते हैं। जैसे कि देखिए, बच्चों को पहले ये कहा जा सकता है कि आप अपने परिवेश में देखिए कि किस प्रकार से लोग साफ सफाई रखते हैं। उसके बाद से एक उनके पास कुछ आंकड़ा आ जाएगा कि कुछ लोग कहेंगे कि मैं झाड़ू लगाता हूँ सुबह, कुछ लोग कहेंगे कि हम लोग पानी से सफाई करते हैं, कुछ लोग कहेंगे कि हम केमिकल से सफाई करते हैं, विभिन्न प्रकार की चीज़ों का नाम बताएंगे। तो ये आंकड़े इकट्ठा हो गए। इन आंकड़ों का विश्लेषण करने के बाद से अब उन बच्चों को उन बच्चों को सफाई के लिए प्रेरित किया जा सकता है और एक्शन के लिए प्रेरित किया जा सकता है कि जो आंकड़े हमें प्राप्त हुए हैं उसके आधार पर किस प्रकार से स्वच्छता अभियान चलाया जा सकता है। तो प्रोजेक्ट वर्क यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एनसीईआरटी के ईवीएस के अध्याय पंद्रह कक्षा पांच में उसी से ठंडा उसी से गर्म नामक डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा रचित एक कहानी का प्रयोग किया गया है। इस कहानी का मुख्य उद्देश्य विकसित करना है। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा जो कहानी बताई गई है वो रियल बेस कहानी है और उनमें उन्होंने सांस के बारे में बताया था कि सांस लेने से ही हम लोग गर्म हैं, यानी हम जिंदा हैं, और जैसे ही हमारी सांस खत्म होगी हम ठंडे पड़ जाएंगे, यानी हमारी मृत्यु हो जाएगी। यानी कि प्राथमिक स्तर पर सांस लेने और छोड़ने की प्रक्रिया की समझ, विकल्प नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, ईवीएस की शिक्षा में रचनात्मक मूल्यांकन का संचालन करने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य है। यानी रचनात्मक मूल्यांकन सबसे पहले जानिए ये होता क्या है। तो देखिए, एक चैप्टर या फिर एक कॉन्सेप्ट पढ़ाने के बाद से बच्चे का मूल्यांकन इसलिए किया जा रहा होगा ताकि ये जाना जाए कि बच्चे को उस कॉन्सेप्ट में कहीं दिक्कत तो नहीं आ रही है। यानी कि एक कॉन्सेप्ट या फिर एक चैप्टर पढ़ाने के बाद से बच्चे को आ रही समस्याओं को जानने के लिए जो मूल्यांकन किया जाता है उसे रचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं। ये इसका उद्देश्य हो गया, उसकी परेशानियों को जानना, ठीक है। चलिए इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथा विकल्प दिया गया विद्यार्थियों को अगली कक्षा में पदोन्नत करना। अगली कक्षा में प्रमोट करने की बात कर रहा है तो ये रचनात्मक मूल्यांकन का उद्देश्य नहीं होता है, उसकी समस्याओं को जानने का उद्देश्य होता है, समस्याओं को या फिर बच्चा कितना सीख पाया है उसको जानने का, ठीक है। चलिए तीसरा देखिए, विद्यार्थियों को अंक और श्रेणी देना। तो अंक और श्रेणी देना ये योगात्मक मूल्यांकन में होता है। योगात्मक मूल्यांकन क्या होता है? जो आपके सत्र के अंत में जो आपकी फाइनल परीक्षा हो रही होती है उसे हम लोग योगात्मक मूल्यांकन कहते हैं और उसमें बच्चों को अंक और श्रेणी दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया क्योंकि ये रचनात्मक मूल्यांकन के बारे में पूछा गया था और ये प्रॉपर्टी योगात्मक मूल्यांकन की है। दूसरा देखिए, विद्यार्थियों की विषयानुसार प्रगति का आकलन करना। तो यहाँ पर विषय के अनुसार प्रगति का आकलन नहीं होता है। जैसे कि मान लीजिए बच्चों को प्राइमरी में अलग अलग विषय पढ़ाए जाते हैं तो अलग अलग विषयों में प्रगति का आकलन नहीं करता है रचनात्मक मूल्यांकन, बल्कि उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट या फिर उस पर्टिकुलर चैप्टर में बच्चे का मूल्यांकन किया जाता है कि बच्चे को कहां तक समस्या आ रही है या फिर बच्चा कितना सीखा है। तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया क्योंकि ये विषयों की बात कर रहा था, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बच्चा, विद्यार्थियों की मात्रात्मक और गुणात्मक प्रगति को संबोधित करना। बिल्कुल सही बात है। मात्रात्मक कहने का मतलब कि मान लीजिए कॉन्सेप्ट बच्चे को सिखाया गया या फिर कोई एक चैप्टर बताया गया, तो उस कॉन्सेप्ट या फिर उस चैप्टर में बच्चा कितना सीखा है, कितना लगभग सीख लिया है, आधा चैप्टर सीखा है, दस परसेंट सीखा है, वो मात्रा के तौर पर दिखाया जाएगा। और गुणात्मक क्या हो गया कि बच्चों को जब पढ़ाया गया होगा तो जाहिर सी बात है उनके व्यवहार में परिवर्तन हुआ होगा। तो कोई एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसे हम लोग नंबर्स में डिनोट नहीं कर सकते हैं लेकिन उसके व्यवहार में वो परिलक्षित किया जा सकता है, तो उसे हम लोग गुण गुणात्मक प्रगति कहते हैं। तो रचनात्मक मूल्यांकन के माध्यम से बच्चों के मात्रात्मक और गुणात्मक प्रगति को संबोधित किया जाता है। विकल्प नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, ईवीएस का शिक्षक सदैव अपने पास एक डायरी और कलम रखता है तथा अपने छात्रों के प्रतिदिन अर्थपूर्ण एवं दिलचस्प व्यवहार का अवलोकन करता है। शिक्षक किसका प्रयोग कर रहा है? ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर कहा जा रहा है कि व्यवहार का अवलोकन करता है यानी बिहेवियर का। देखिए दो प्रकार के हमारे पास रिकॉर्ड होते हैं, पहला तो एनेक्डोटल जिसे हिंदी में दृष्टांत वर्णन उपकरण कहते हैं और दूसरा होता है पोर्टफोलियो। इन्हें दोनों में से कोई जवाब होगा, रेटिंग इसके लिए नहीं है और चेकलिस्ट ये नहीं है। अब इनमें से कौन सा जवाब होगा? तो देखिए जब भी बच्चे की शैक्षणिक प्रगति का लेखा तैयार किया जाता है, शैक्षणिक प्रगति जिसमें बच्चा कुछ सीख रहा है, अधिगम कर रहा है, तो जब भी इस प्रकार की कोई गतिविधि होगी जिसमें बच्चे की शैक्षणिक प्रगति की बात की जा रही होगी तो वो पोर्टफोलियो होता है। लेकिन यहां पर देखिए शैक्षणिक प्रगति की बात नहीं की जा रही है, यहां पर बच्चों के व्यवहार की बात की जा रही है। तो जो बच्चे का व्यवहार जिस लेखा में रिकॉर्ड तैयार किया जाता है उसे हम लोग एनेक्डोटल रिकॉर्ड कहते हैं। तो यहां पर हमारा एनेक्डोटल रिकॉर्ड बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ना कि पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो में क्या होता है कि बच्चा जो कुछ भी शैक्षणिक गतिविधि किया उस गतिविधि में कैसा परफॉर्मेंस था उसको मेंटेन किया जाता है पोर्टफोलियो में। और एनेक्डोटल में क्या होता है, बच्चे का जो व्यवहार में परिवर्तन होता है उसे मेंटेन किया जाता है एनेक्डोटल रिकॉर्ड में। ठीक है, यहां पर व्यवहार की बात की गई है। ऑप्शन नंबर एक एनेक्डोटल रिकॉर्ड, इसी को हिंदी में दृष्टांत वर्णन उपकरण कहते हैं। विकल्प नंबर एक इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों evs pedagogy के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपीटेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।